हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में मैं, मैं आपको बताने वाला हूं SSC GD का जैसे ही रिज़ल्ट आया था तो उसके एक दिन पहले एक नोटिस भी जारी हुआ था जिसके अंदर यूआर की कट ऑफ और एससी की एसटी की जो कट ऑफ है बहुत ही कम बताई गई थी। ऐसा जो है जानकारी आपको मिली होगी। तो नोटिस आपके सामने है। मैं इस नोटिस के बारे में आपको एक सच्चाई बताने वाला हूं कि ये नोटिस किसके लिए है और क्यों आया है, किस कैटेगरी को इसमें फ़ायदा होगा और किस कैटेगरी को इसमें फ़ायदा नहीं होगा, किस स्टेट से इसमें फ़ायदा हो सकता है, किस स्टेट को इसमें फ़ायदा नहीं होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें, क्योंकि अगर एक भी चीज़ आप समझ नहीं पाए तो आप फिर बोलेंगे कि ऐसा था वैसा था, उसने ये बताया था वो बताया था, और आप फिर कमेंट करेंगे उल्टे सीधे। तो इसलिए वीडियो को पूरा अच्छे से पहले देख लें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि इसके अंदर ये बताया गया है, ये आप देख सकते हैं, ये नोटिस जो है ये 24 मार्च को रिलीज़ किया गया था SSC की साइट पर, और 25 मार्च को जो है ssc gd का रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया था ऑफिशियली। तो इसके अंदर जो ये कट ऑफ लिखी हुई है कि यूआर की कट ऑफ तीस परसेंट जाएगी, ईडब्ल्यूएस की और ओबीसी की 25 परसेंट जाएगी, और एससी एसटी और एक्स सर्विसमैन की जो है बीस परसेंट जाएगी। तो सीधा सा सिंपल सा इसमें जो फ़ायदा मिलने वाला है वो उन स्टेट वालों को मिलने वाला है, जैसे अंडमान निकोबार वालों को, केरल वालों को, यानी कि जहाँ पर वैकेंसी जो है वो खाली रह जाती हैं और उन स्टेट को फ़ायदा मिलने वाला है जिनकी जो वैकेंसी है वो खाली हो रह जाती है। एक तो ये बात है, और उनकी जो कट ऑफ है वो बहुत ही कम जाती है, क्योंकि और ये इन्होंने चेंज भी क्यों किया, क्योंकि इन्होंने जो अपना प्रीवियस नोटिफिकेशन निकाला था उसके अंदर इन्होंने 35 परसेंट से 33 परसेंट जो है क्वालिफाई रखा था। इसके अंदर क्या था, इन्होंने एससी, एसटी और ओबीसी, और इसके अंदर इन्होंने रखा था यूआर और ईडब्ल्यूएस वालों को। तो ये इनका जो क्राइटेरिया था ये प्रीवियस नोटिफिकेशन जो आई थी उसके आधार पर था। अब जो इन्होंने है इसको चेंज कर दिया है। चेंज में जो है आप देख सकते हैं इन्होंने चेंज किया, और चेंज भी क्यों किया, जैसे कि अंडमान निकोबार है, अंडमान निकोबार है या केरल है, ये ऐसे स्टेट है जिनके अंदर जो कट ऑफ है सौ में से पच्चीस तक भी चली जाती है, बीस तक भी चली जाती है। तो इसलिए इन्होंने ये कर दिया है कि अब इसके आधार पर जो है हम शॉर्ट लिस्टेड कर सकते हैं कैंडिडेट्स को, क्योंकि पहले जो क्वालिफाई परसेंटेज इन्होंने सेट किया था वो पैंतीस था और एस सी एस टी के लिए तैंतीस था। तो इससे अगर किसी भी स्टेट में नंबर कम आते हैं किसी के तो वो ऑटोमेटिकली डिसक्वालीफाइड हो जाता था। लेकिन अब इन्होंने इस क्राइटेरिया को चेंज कर दिया है और ये आप देख सकते हैं कि ये इतना इतना चेंज चेंज कर दिया है। अगर आप बोलने लगें कि दिल्ली से या फिर यूपी से आपका यूआर में तीस परसेंट से पीएसटी के लिए पीटी के लिए बुला लिया जाएगा, तो क्या ये संभव है? क्योंकि यहाँ की जो कट ऑफ है वो ही सत्तर प्लस रहती है, तो आपका कहाँ से नंबर आ जाएगा? यूपी में भी ऐसा ही है। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ कि अंडमान निकोबार की, तो क्या वहाँ पर यूआर की कट ऑफ यूआर की कट ऑफ साठ भी जा सकती है? नहीं जा सकती। इसलिए उन्हीं इलाकों में उन्हीं स्टेट वालों को फ़ायदा है जहाँ की कट ऑफ कम जाती है।
सर्विसमैन।
हाँ, एक एक्स एक्स सर्विसमैन जो है उनको फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि इनके जो कंपटीशन होता है वो बहुत ही कम होता है, इसलिए एक्स एक्स सर्विसमैन वालों को, ई एस एम वालों को बहुत फ़ायदा हो सकता है इसके अंदर। ये इस नोटिस का जो है वो सच है। लेकिन कुछ लोग आपको मिसगाइड कर रहे हैं कि पंद्रह तारीख को, पंद्रह अप्रैल को आपका जब रिज़ल्ट आएगा तो आप उसके अंदर पास हो जाएंगे। उनसे कोई ये पूछे, जब फाइनल रिज़ल्ट की पीडीएफ आ गई है और उसमें किसी का नाम नहीं है, तो पंद्रह तारीख को जब scorecard ओपन होगा या उससे पहले होगा तो वो पास कैसे हो जाएगा? और जबकि ये नोटिस जो है ये रिज़ल्ट से एक दिन पहले आया है, इसीलिए ही ये, ये रिज़ल्ट से एक दिन पहले आया है, ताकि जो रिज़ल्ट बनाया गया है वो इसी के आधार पर बनाया गया है। तो आपने अब इसको समझ लिया है इस नोटिस की क्या क्या सच्चाई है और ये किस लिए पब्लिश किया किया गया है। अब आशा है मुझे कि आप मिसगाइड नहीं होंगे किसी भी एंगल से। आपको समझ आ चुका है कि ये कट ऑफ नहीं है, ये क्वालिफाई मार्क्स है, क्योंकि बहुत से स्टेट ऐसे होते हैं जिन पर कट ऑफ ना लगाते हुए क्वालिफाई मार्क्स जो होते हैं उन्हीं पर पीटी और पीएसटी के लिए बुला लिया जाता है। तो इसलिए इन्होंने क्वालिफाई स्टैंडर्ड को थोड़ा थोड़ा सा डाउन कर दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी, भी कर दीजिएगा, जिससे कि मिसगाइड जो कैंडिडेट हो रहे हैं SSC GD के बारे में और उनको उन तक जो है सही न्यूज़ पहुंच सके। Thank you.